How to order online physical PAN card. दोस्तों, अगर आपने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की साइट पे जाके अपना epan card बनवाया था तो ऐसे में अब आप physical pan card चाहते हैं और उस पे जो है अपना फ़ोटो एंड सिग्नेचर चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बात करते हैं किस तरीके से आप अपना physical pan card के लिए ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि अगर आपने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की साइट पे जाके epan card बनवाया था तो ऐसे में जो है आपको वो इमीडिएटली 10 मिनट में मिल जाता है। देन उसे जो है आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें जो है सिग्नेचर नहीं होते हैं और Aadhaar Card वाली ही फोटो आपकी Pan card पे होती है। तो ऐसे में अगर आप अपनी मर्जी से अपने physical pan card पे अपनी फ़ोटो अपडेट करना चाहते हैं और साइन जो है वो अपडेट करना चाहते हैं, देन उसके बाद कैसे आप ऑर्डर कर सकते हैं epan card को फिजिकल कार्ड में मंगवा सकते हैं अपने घर तक। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल में सर्च करना है इनकम टैक्स। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे सो यहाँ पे जो है सेकंड लिंक आपको देखने को मिलेगा income tax dot G O V dot in का। सिंपल आपको इस वेबसाइट पे चले जाना है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने जो है e filing income tax department की ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगी। आपको जो है यहाँ पे सबसे पहले नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टेंट ई पैन। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप न्यू ई पैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं एंड यहाँ पे जो है आप अपने epan card को यानी कि डिजिटल Pan card को डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो गाइज, आपको सिंपल कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे अपना आधार नंबर आपको एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपके Aadhaar Card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो आपका स्टेटस जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे जो आपका epan card है वो यहाँ पे आपको डाउनलोड करने को मिल जाएगा। आपको सिंपल डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जो है आपका डिजिटल Pan card आपको देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपका पैन नंबर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको ई फिलिंग इनकम टैक्स की ऑफिशियल होम पेज पे आ जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई योर पैन। आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। तो physical pan card को ऑर्डर करने से पहले आपको ये प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो हमें जो है अपना पैन नंबर जो है वो एंटर कर देना है, जो कि अभी आपने डिजिटल Pan card को डाउनलोड किया था उस पर हमें पैन नंबर देखने को मिल जाता है, वो हम यहाँ पे एंटर करेंगे। देन उसके बाद हम यहाँ पे अपना नेम जो है वो एंटर कर देंगे और यहाँ पे हम अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है वो एंटर कर देंगे और उसके बाद हमें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है और उसके बाद हमारे Aadhaar Card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद हमें वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा PAN is active and details are as per PAN. तो यहाँ पे जो है हमारा Pan card एक्टिव है। तो यहाँ पे जो है हम अब physical pan card के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। सिंपल हमें यहाँ पे न्यू टैब को ओपन कर लेना है और गूगल में हमें यहाँ पे टाइप करना है एनएसडीएल।
तो हमारे सामने लिंक आ जाएगा ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन NSDL। तो सिंपल हमें इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे हमारे सामने NSDL की ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगी। सो, हमें यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन को सेलेक्ट रहने देना है एंड उसके बाद हमें एप्लीकेशन टाइप का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल हमें इस पर क्लिक करना है। हमें यहाँ पे तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, new PAN Indian citizen, new PAN foreign citizen and changes और correction in existing PAN data, reprint of PAN card. तो हमें जो है यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। देन उसके बाद हमें कैटेगरी में सेलेक्ट करना है इंडिविजुअल। देन उसके बाद हमें नहीं यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको टाइटल में सेलेक्ट कर लेना है श्री श्रीमती कुमारी, हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। देन उसके बाद हमें यहाँ पे last name, first name, middle name का ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे अपना सर नेम एंटर करना है। एग्जाम्पल के लिए आपके नेम में दो वर्ड्स हैं तो आपको अपने नाम का सर नेम जो है वो पहले एंटर करना है और फर्स्ट नेम जो है आपको फर्स्ट नेम में एंटर करना है। और अगर आपका सिंगल नेम है तो आपको वो मिडल नेम में एंटर करना है। देन उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर कर देनी है। देन उसके बाद आपको ईमेल आईडी एंटर कर देनी है और मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको अपना एंटर कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया इसे आपको टिक कर देना है और यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है। और उसके बाद आपको NSDL की टर्म्स एंड सर्विसेज को एक्सेप्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे इस बॉक्स को टिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे एक कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। सिंपल आपको कैप्चा कोड को यहाँ पे एंटर कर देना है। देन उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपकी रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट हो जाएगी सक्सेसफुली एंड यहाँ पे आपको एक टोकन नंबर देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपल इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर इस टोकन नंबर को आपको अपनी कॉपी में लिख के रख लेना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप नेट स्लो होने की वजह से या फिर किसी भी वजह से लॉगआउट हो जाते हैं तो आपको लॉगिन करने के लिए इस टोकन नंबर की जरूरत पड़ेगी। तो इस टोकन नंबर से आप फिर से लॉगिन करके अपने आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
सो गाइज उसके बाद आपको यहाँ पे continue with PAN application form का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। सो गाइज नेक्स्ट पेज पे आपको सारे स्टेप्स देखने को मिल जाएंगे। ये सारे स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं। सो यहाँ पे जो है आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। फर्स्ट मिलेगा submit digitally through e KYC and e sign paperless, यानी कि अगर आप यहाँ पे अपने आधार कार्ड के थ्रू अपना Pan Card के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपके आधार कार्ड पे जो भी फोटो है या फिर जो भी डिटेल्स है आपके आधार कार्ड पे वही डिटेल्स आपके Pan Card पे भी आ जाएंगे। सो यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन देखने को मिलेगा submit scanned images through e sign, यानी कि आप अपनी मर्जी की फोटो लगाना चाहते हैं और आप अपनी मर्जी के साइन लेना चाहते हैं अपने Pan Card पे, तो आपको जो है सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और थर्ड ऑप्शन आपको मिलेगा फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट्स फिजिकली, यानी कि अगर आप फिजिकली डॉक्यूमेंट सेंड करना चाहते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को तभी जो है आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन हम यहाँ पे टोटली ऑनलाइन प्रोसेस करना चाहते हैं, उसके लिए हमें यहाँ पे सेकंड ऑप्शन चूज कर लेना है, जिससे कि हम अपनी मर्जी की इमेज एंड फोटो भी अपलोड कर सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन चूज करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे whether physical PAN card is required, यस फीस एप्लीकेबल। तो यहाँ पे जो है हमें अपना फिजिकली Pan card भी चाहिए, तो हमें यहाँ पे येस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको Aadhaar number only for individual का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको अपने Aadhar Card के लास्ट फोर डिजिट एंटर करने हैं। Then उसके बाद आपको यहाँ पे अपने Aadhar Card का नेम यहाँ पे एंटर कर देना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे जो आपकी डिटेल्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। एंड यहाँ पे आपको जेंडर जो है वो सेलेक्ट कर लेना है, हम यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं। Then उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स। एंड यहाँ पे जो है फादर्स नेम, अगर आप मैरिड भी हैं, अगर आप एक फीमेल हैं, अगर आप मैरिड हैं तब भी जो है आपको यहाँ पे अपने फादर का ही नेम एंटर करना है और फादर का भी नेम आपको यहाँ पे ध्यान से एंटर करना है कि सर नेम आपको पहले एंटर करना है, then उसके बाद फर्स्ट नेम एंटर करना है। और अगर आपके फादर का सिंगल नेम है तो वो आपको यहाँ पे मिडिल नेम में एंटर करना है, तब आपको यहाँ पे first name and last name छोड़ देना है। एंड उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पे आपको मदर का भी लास्ट नेम एंड then उसके बाद फर्स्ट नेम, और अगर एक सिंगल नेम है तो आपको वो मिडिल नेम में एंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पे first name and last name enter कर लेते हैं। एंड उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा parents name to be printed on the pan card, यानी कि आप अपने Pan card पे फादर का नेम चाहते हैं या फिर मदर का नेम चाहते हैं, उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पे फादर का नेम चाहते हैं तो सिंपल हम यहाँ पे इसे सेलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज पे आपसे पूछा जाएगा सोर्स ऑफ इनकम, तो जिस भी सोर्स से आपकी इनकम होते हैं, चाहे आप सैलरीड पर्सन हैं, इनकम फॉर बिजनेस करते हैं, तो आप जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप अभी एक स्टूडेंट है तो आप यहाँ पे नो इनकम के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। Then उसके बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन को सेलेक्ट करना है, आपको यहाँ पे रेजिडेंस सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो है आपको अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर करना है और आपको सही तरीके से अपना यहाँ पे रेजिडेंस एड्रेस जो है वो एंटर करना है, क्योंकि इसी एड्रेस पे आपका जो Pan card है वो आपके घर तक पोस्ट किया जाएगा, तो इसलिए सही तरीके से अपना एड्रेस फिल कर लीजिए। एंड उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको जो है ऑफिस एड्रेस देखने को मिलेगा। अगर आपका कोई ऑफिस है तो उसका एड्रेस अगर आप एंटर करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। Then उसके बाद जो है आपको telephone number and email ID details enter करनी है। उसके लिए जो है आपको कंट्री कोड यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसा कि हम इंडिया से हैं तो हम यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। Then उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जो है वो एंटर कर देना है। Then उसके बाद जो है ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, वो ईमेल आईडी जो आपने स्टार्टिंग में यहाँ पे एंटर की थी एंड यहाँ पे मोबाइल नंबर जो स्टार्टिंग में आपने एंटर किया था तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो गाइज नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा, area code, AO type, range code and AO number. तो यहाँ पे ये आपको कहाँ से मिलेगा, उसके लिए जो है सबसे पहले आपको इंडियन सिटीजन्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो है आपको स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी सिटी सेलेक्ट कर लेनी है।
एंड यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, area code, AO type, range code, AO number. आपको यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद जो है ये ऑटोमेटिकली ऊपर फिल हो जाएगा। देन उसके बाद जो है नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो है आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो गाइज उसके बाद आपको यहाँ पे document submitted as proof of identity का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको तीन प्रूफ्स यहाँ पे एंटर करने हैं। तो हम सभी में जो है आधार कार्ड यहाँ पे एंटर कर देंगे, क्योंकि हम अपने आधार कार्ड को ही proof of identity, proof of address and proof of date of birth के लिए यूज करने वाले हैं। तो सिंपल हम यहाँ पे अपने आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। तो सिंपल हम यहाँ पे अपने आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे एंड यहाँ पे भी आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। देन उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा एंड यहाँ पे आपको सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको हिमसेल्फ हरसेल्फ सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और जहां से भी आप जो है अपने Pan Card के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस प्लेस का नेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है, यानी कि अपने एरिया का नेम एंटर कर देना है। देन उसके बाद जो है नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जो भी आप अपने Pan Card पे फोटो या फिर सिग्नेचर चाहते हैं वो आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। लेकिन यहाँ पे फोटो का जो साइज है वो यहाँ पे फिफ्टी के बी के अंदर होना चाहिए एंड यहाँ पे सिग्नेचर का साइज भी फिफ्टी के बी से अंडर होना चाहिए। तो हम यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। सिंपल हम यहाँ पे प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे फोटो को सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे जो है उसे अपलोड कर देंगे एंड उसी तरीके से सिग्नेचर भी हम यहाँ पे अपलोड कर देंगे। फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे जो है आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपने आधार कार्ड को यहाँ पे अपलोड कर देना है और यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड का फ्रंट एंड बैक साइड एक ही पेज पे आपको सेट कर लेना है। देन उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। सो ये तीनों चीजें अपलोड करने के बाद आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो नेक्स्ट पेज आपके सामने आएगा, your application is submitted, please confirm details. And यहाँ पे जो है आपको आपकी सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। एंड फर्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा कि आपने पहले जो है आधार कार्ड के लास्ट फोर डिजिट्स एंटर किए थे, अब आपको यहाँ पे अपने आधार कार्ड के फर्स्ट एट डिजिट्स एंटर करने हैं। आधार नंबर के फर्स्ट एट डिजिट्स एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स को चेक कर लेना है। देन उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के साथ साथ जो है आपको यहाँ पे एक लास्ट में ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिट एंड प्रोसीड का। तो अगर आपको यहाँ पे कोई भी डिटेल्स जो है वो एडिट करनी है वो आप यहाँ पे एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो गाइज उसके बाद मोड ऑफ पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको कुछ फीस जो है वो पेमेंट करनी पड़ती है। उसके लिए जो है आप यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम के थ्रू भी आप कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं आप बिल डेस्क के थ्रू, यानी कि आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे पेटीएम से करने वाले हैं, हम सिंपल पेटीएम को सेलेक्ट कर लेंगे।
देन उसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पे जो है हमें 106.90 रुपीज़ जो है वो यहाँ पे हमें फीस पेमेंट करनी है। सो यहाँ पे जो है हम सिंपल नीचे I agree to the terms of service के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो हमें यहाँ पे एक क्यूआर कोड देखने को मिलेगा।
तो हमें जो है अपने मोबाइल में पेटीएम ऐप को ओपन करके इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है और पेमेंट कर देनी है।
तो पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपको आधार ऑथेंटिकेट का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको जो है इस पेज पे आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे जो है आपको इस बॉक्स को टिक करना है। सो सिंपल टिक करने के बाद आपको ऑथेंटिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो गाइज उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन होगा। तो जो भी आधार कार्ड आपने यहाँ पे एंटर किया होगा उसके साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा तो उस पर जो है एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू विद ई साइन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है और आप N S D L E sign की वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे। आपको यहाँ पे जो है अपना आधार नंबर एंटर कर देना है और यहाँ पे ऊपर एक बॉक्स देखने को मिलेगा, इसे आपको टिक कर देना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। सो उसके बाद आपको इस तरीके का पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको enter the password to open this PDF file का ऑप्शन मिलेगा। तो, तो जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देनी है और उसके बाद आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो, आपकी सारी डिटेल्स जो है वो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी। इसे आप जो है इस फॉर्म को डाउनलोड भी करके अपने पास रख सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे जो आपका Pan Card है वो यहाँ पे 100% अप्लाई हो चुका है। अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे 15 डेज का वेट करना है, तो फिजिकली आपके घर तक जो है आपका Pan Card आपको डिलीवर कर दिया जाएगा। सो इस तरीके से जो है आप ऑनलाइन अपने Pan Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपनी मर्जी की फोटो एंड सिग्नेचर के साथ। सो गाइज आई होप कि आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।